हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी Uttarakhand B S Negi MCQ series का फिफ्थ पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस वेद में हुआ है? ऋग्वेद में। किस वेद में उत्तराखंड को देवभूमि एवं मनीषियों की पूर्ण भूमि कहा गया है? ऋग्वेद में। निम्न में से किस पुराण में पांच हिमालयी खंडों का वर्णन किया गया है? स्कंद पुराण में। उत्तराखंड हेतु उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किस ब्राह्मण में मिलता है? ऐतरेय ब्राह्मण में। किस ब्राह्मण में वाक देवी का निवास स्थान बद्रिका आश्रम बताया गया है? कौशिकी ब्राह्मण में। किस भाषा के बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड हेतु हिमवंत शब्द का प्रयोग मिलता है? पाली भाषा के। पुराणों में केदारखंड व मानसखंड के संयुक्त क्षेत्र को कहा गया है उपर्युक्त सभी उत्तराखंड, खसदेश व ब्रह्मपुर। निम्न में से केदारखंड, कश्मीर, जालंधर, मानसखंड व नेपाल हैं स्कंद पुराण में वर्णित पांच हिमालयी खंड। नंदा देवी पर्वत से कालगिरी तक के क्षेत्र को क्या कहा गया है? मानस खंड। माया क्षेत्र से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा जाता है? केदारखंड। निम्न में से किसकी सीमाओं का विभाजन बधान क्षेत्र एवं नंदा देवी पर्वत करता है? केदारखंड व मानसखंड का। निम्न में दिए गए कथनों में कौन एक सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं। 1515 के आसपास गढ़वाल क्षेत्र नाम अस्तित्व में आया, यह सुमेलित है। बद्रिका आश्रम, तपोभूमि, केदारखंड गढ़वाल क्षेत्र के प्राचीन नाम है, यह भी सुमेलित है। कुबेर की राजधानी अलकापुरी पिथौरागढ़ में थी, यह सुमेलित नहीं है। कुबेर की राजधानी अलकापुरी चमोली जनपद में थी। ऑप्शन डी भी देखते हैं। महाभारत में श्री क्षेत्र व सुबाहुपुर श्रीनगर को कहा गया है, यह भी सुमेलित है। ऑप्शन सी सुमेलित नहीं है। निम्न में से कुबेर की राजधानी अलकापुरी किस जिले में थी? चमोली जिले में। मनुष्यों के आदि पूर्वज मनु का निवास स्थान था अलकापुरी, जो कि चमोली जनपद में है। केदारखंड में गढ़वाल की सीमाओं की लंबाई और चौड़ाई बताई गई है। ए व बी दोनों 50 योजन लंबाई व 30 योजन चौड़ाई। किस वेद में वर्णन मिलता है कि इंद्र व सुदास ने असुर राजा संबर के 100 गढ़ों को नष्ट किया था? ऋग्वेद में। रघुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग टिहरी गढ़वाल में स्थित है। किस वेद के अनुसार बद्रीनाथ के निकट गणेश, व्यास, स्कंद, नारद व मुचकुंद गुफा में वैदिक ग्रंथों की रचना हुई थी? ऋग्वेद में।
निम्न युग्मों को सुमेलित कीजिए। ऑप्शन देखते हैं। राजा विराट की राजधानी विराटगढ़ी, भृंगतुंग केदारनाथ, बाणासुर गढ़ मंदिर लमगोड़ी, विसोन पर्वत टिहरी गढ़वाल। इसका आंसर होगा दो तीन एक चार। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। महाभारत में किस प्रयाग को समग्र पापों का विनाशक एवं तीर्थों का शिरोमणि कहा गया है? देव प्रयाग को। नीचे दिए स्थानों में से पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी कहाँ थी? श्रीनगर में। तपोवन टिहरी गढ़वाल में किसने तपस्या की थी? लक्ष्मण जी ने। किस पर्व के अनुसार अर्जुन का विवाह नागराज कौरव की कन्या उलूपी से गंगा द्वार में हुआ था? आदि पर्व के अनुसार। प्राचीन काल में प्रसिद्ध विद्यापीठ थे ए व बी दोनों, कण्व आश्रम व बद्रिका आश्रम। कण्व आश्रम निम्न में से स्थित है पौड़ी गढ़वाल में। महाकवि कालिदास ने किस ग्रंथ की रचना कण्व आश्रम में की थी? अभिज्ञान शाकुंतलम की। निम्न में से किस स्थान पर बसंत पंचमी के दिन मेला लगता है? बी व सी दोनों, कण्व आश्रम व चौका घाट में। कण्व आश्रम का वर्तमान नाम चौका घाट है। निम्न में से कण्व आश्रम किसके लिए प्रसिद्ध था? ए व बी दोनों, दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम प्रसंग हेतु व चक्रवर्ती सम्राट भरत के जन्म हेतु। कण्व आश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? मालिनी नदी के। गुरु विश्वामित्र और अप्सरा मेनका की पुत्री थी शकुंतला। अल्मोड़ा में यक्षों के निवास की पुष्टि कौन सा मंदिर करता है? जाखन देवी मंदिर। मानस खंड व कुर्मांचल किस क्षेत्र का प्राचीन नाम था? कुमाऊं क्षेत्र का। कुमाऊं क्षेत्र में किन्नर, यक्ष, नाग, गंधर्व, किरात जाति के निवास का वर्णन किस पुराण में किया गया है? ए व बी दोनों, ब्रह्म पुराण व वायु पुराण में। बेनीनाग बिनाग मंदिर किस जनपद में स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में। महाभारत में किनके द्वारा सम्राट युधिष्ठिर को भारत के तीर्थ केंद्रों के बारे में जानकारी दी जाती है? ऋषि धौम्य द्वारा। निम्न में से किसकी सीमाओं का विभाजन बधान क्षेत्र एवं नंदा देवी पर्वत करता है? केदारखंड व मानसखंड के। मानसखंड के अनुसार किस स्थान पर शिव की तपस्या करने के पश्चात कार्तिकेय का जन्म हुआ था? जागेश्वर धाम में।
किस पर्वत के नाम पर मानस खंड को कुर्मांचल कहा गया है? कांतेश्वर पर्वत। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान विष्णु का कच्छप अवतार किस पर्वत पर हुआ था? कांतेश्वर पर्वत पर। राजकुमारी ईश्वरा का लेख किस स्थान से मिला है? लाखामंडल देहरादून से। निम्न में से त्रिशूल लेख किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? बी व सी दोनों, बाड़ाहाट व गोपेश्वर से। पुरुषोत्तम सिंह के बोध गया अभिलेख में कुमाऊं के लिए किस शब्द का प्रयोग हुआ है? कामा देश का। किसने गढ़वाल शब्द उत्पत्ति के बारे में कहा है? इस क्षेत्र में बहने वाली छोटी छोटी नदियां या गाड़ों से गढ़वाल शब्द बना है हरिदत्त भट्ट शैलेश के द्वारा। उत्तराखंड में वह स्थल जहां यमुना व टोंस का संगम और जिस क्षेत्र से प्राप्त अभिलेख को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था वह किस नाम से जाना जाता है? कालसी के नाम से। किस जनपद के हिमयान पट्टी में स्थित ऐसा पर्वत जिसमें गुरु वशिष्ठ ने निवास किया था, जिसके पूरा अवशेष वशिष्ठ कुंड एवं वशिष्ठ गुफा आज भी मिलते हैं टिहरी गढ़वाल में। गढ़वाल का वह क्षेत्र जो प्राचीन विद्यापीठ था और जिसके नाम पर कोटद्वार का नाम परिवर्तित कर रखा गया है कण्व आश्रम का। असंगत कथन का चयन करें। ऑप्शन देखते हैं। कल्पनाथ व देवप्रयाग में गुफाओं के अंदर दीवारों पर लेख मिले हैं, यह कथन संगत है। राजकुमारी ईश्वरा के लेख अनुसार यमुना उपत्यका में यदुओं का शासन था, यह कथन भी संगत है। मोरध्वज कोटद्वार से तीसरी सदी के मुद्रालेख प्राप्त हुए हैं, यह कथन भी संगत है। अल्मोड़ा सिक्के चंद वंश से संबंधित है, यह कथन असंगत है। तो ऑप्शन डी आंसर होगा। अल्मोड़ा सिक्के कुणिंद वंश से संबंधित है। निम्न सिक्कों में शिवदत्त, शिवपालित, हरिदत्त के नाम लिखित है अल्मोड़ा सिक्कों में। बाड़ाहाट त्रिशूल लेख में किस लिपि का प्रयोग हुआ है? शंख लिपि का। मुनि की रेती व सुमाड़ी से प्राप्त मुद्राएं कुषाण कालीन। निम्न में से मूर्ति पीठिका लेख कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ए व बी दोनों, कोलसारी व देवलगढ़ से। निम्न में दिए गए किन स्थानों में से कार्तिकेयपुर राजाओं के ताम्रपत्रीय लेख मिले हैं? उपर्युक्त सभी। बैजनाथ, पांडुकेश्वर, कंडारा व बालेश्वर मंदिर से। कालसी शिलालेख किस जनपद में स्थित है? देहरादून में।
सुमेलित कीजिए। कालसी शिलालेख प्राकृत भाषा में मिस्टर फोरेट ने कालसी शिलालेख की खोज की। कालकूट कुणिंदों की राजधानी थी। यमुना व टोन संगम पर कालसी है। इसका आंसर होगा चार तीन एक दो, चार तीन एक दो, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अशोककालीन कालसी शिलालेख का समय है दो सौ सत्तावन ईसा पूर्व। कालसी का प्राचीन नाम क्या है? ए व बी दोनों, कलकूट व सुधनगर। किस शिलालेख में वहां के निवासियों के लिए पुलिंद एवं क्षेत्र को अपरांत कहा गया है? कालसी शिलालेख में। निम्न में से लेखा परीक्षक किसे कहा जाता है? शिलालेखों में अक्ष पटलिक को। तहसील के लिए प्रयुक्त शब्द है शिलालेखों में तालुका। प्रतिहार शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? द्वार रक्षक के। तहसीलदार के लिए प्रयुक्त शब्द है कुलचारिक। निम्न में से बल अध्यक्ष किसे कहा जाता है? सेना नायक को। शिलालेखों में महत्तम किसे कहा जाता है? ग्राम शासक को। गढ़ रक्षक हेतु प्रयुक्त शब्द है कोटपाल। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।